बंगलदेशी हिंदूओं पर सरयाम हो रहा त्याचार भारत के हिंदूओं को योगी ने क्या खबरतार पटेंगे तो कटेंगे आप देख रहे हैं ना पानलादेश में देख रहे हो ना बात चाहे पाकिस्तान की हो अफगानिस्तान की हो या फर अब पड़ो से मुल्क बंगलदेश की हो जहाँ जहाँ इंदूओं के आभाधी घटी है या फिर वो बटे हैं वहाँ वहाँ इंदूओं पर अत्याचार हुए हैं उनके मंदिरों को तोड़ा गया उन्हें सरयाम मार कर घजीटा गया आने वाले समय में बांगलादेश जैसे आलात कहीं हिंदुस्तान में भी ना हो जाएं इसलिए बीजेपी के फायर ब्रैंड नेता और यूपी के मुख्यमंत्री यूग्या दितनात ने हिंदुओं को ललकारते हुए कहा कि बांगलादेश से सबक लो अगर बटोगे तो कटोगे वाबास को तब सशक्त होगा जब हो एक रहेंगे नेक रहेंगे तभी नेक रहेंगे बटेंगे तो कटेंगे आप देख रहे हैं न पांगलादेश में देख रहे हो न तो वो गश्रत्यां यान नहीं होनी चाहिए सियम योगी ने इंदुस्तान के इंदुओं को बांगलादेश से सबक लेने की नसियत देते हुए एक रहने की उंकार भरी तो कुछ सौकॉल सेकुलर नेताओं को सियम योगी के इस बयान में भी सामप्रदाइक्ता की बूँ आने लगी सबसे पहले तो सपाई मुख्य अखिलेश यादव ने सियम योगी के बयान का विरूद करते हुए कहा जिमेदार लोगों का काम भै से बचाना होता है भै फैलाना नहीं अगर ये किसी के व्यक्तिकत विचार हैं तो गलत हैं और अगर उनके दलके हैं तो और भी ज्यादा गलत हैं भाजबराज में बने भै के सवातावरन में क्या डबल इंजन कहीं दुबक कर जा बैठा है निंदनिय बयान जियम योगी ने हिंदूओं को एकजूट होने की बात कही तो अखिलेश यादाव को योगी की सपील में भी भै नजर आने लगा और जब उन्ही की पार्टी की बड़ी नेता मारिया अलम खान चुनाव के दौरान सरयाम वोट जिहाद की बात कर रही थी तब शायद अखिलेश यादाव को कोई परेशानी नहीं हुई इसलिए पूर्व केंद्रे मंत्री सल्मान खुरसीद की बेटी मारिया अलम खान वोट जिहाद के नाम पर सपा के लिए वोट मांगती रही मुकेश राजबूद की नीटिंग कराई मुझे लगता है समास से उनका हुपका पानी बन कर देना चाहिए इतना मतलबी मत बनो बच्चों की जिन्दवियों से खेलो हमारे बच्चों की ज्यानों से खेलो मारिया अलम खान जैसे सपाई नेता खुलेयां मुसलमानों को एकजूट करने के लिए वोट जिहाद की बात कर सकती है लेकिन सियम योगी बांगलादेश की हाला देखकर हिंदूओं को एकजूट होने के लिए कह दें साथी बदनामी है विवादित बयान बाजी करने के लिए कभी उनके छोटे भाई अकबर उद्दीन ओवैसी 15 मिनिट की धमकी देते हैं तो भी बड़े ओवैसी अपने छोटे भाई को तौप बताकर धमकी देते हैं हिंदूस्तान हम 25 कौड है ना तुम सो कौड है ना ठीक है तुम तो हमारे से इतने जादा है पंदरा मिनिट के लिए पोलिस को हटालो बता लेंगे किसमें इम्मत है कंता अफन हो है अरे छोटे को रोक के रखाओ छोटे को भोत रोक के रखाओ अगर जिस दिन मैं छोटे को बोला के मिया मगदा आराम करतो तुम समालो फिर तुम समालो छोटे है छोटे तुमको मालूमी क्या है छोटा क्या है नहीं मालूम तुमको तोप है वो बोर बच्चा है सालार का बेटा है बहुत मुश्किल से समझा के बिठाना पड़ता है उनको बहुत मुश्किल से और उनको समझाने वाले का नाम हसाद अद्दीन वैसी है कि इसके बाप को नहीं सुनने वाला है छोटा बोल्बू कल से शुरू करो बैटिंग अभी खाली उन्हों टाइमिंग कर रहे सिंगल ले रहे अगर शुरू होगे टी-टी-टी का तो तुमारा भी टी-टी-टी फिर कैसा होगा देखो विवादित बयानों की जड़ी लगाने वाले असद्दुतिन वैसी को सीम योगी की ये बात बरदाश्ट नहीं हुई कि कैसे उन्होंने हिंदूों को एक जुट होने के लिए कह दिया चोटे वैसी 15 मिनिट वाली धमकी दें तो ठीक है बड़े वैसी भाई की धमकी दें तो भी ठीक है लेकिन सीम योगी को हिंदूों को एक जुट करने के अपील नहीं करनी चाहिए अगर वो हिंदूों को एक रहने के लिए कहेंगे तो यही हो वैसी योगी पर हेट स्पीच देने के आरोप लगा देंगे योगी ने उनके राज में कई फॉल्स एंड कॉंटर्स होए अलब संके समाज मुसल्मानों के उनके राज में आज भी बुल्डोजर के जरीए मुसल्मानों के घरों को तोड़ दिया जाता है और उन्ही की राज में लोग बोलते हैं कि मुसल्मानों का क्या जेनोसाइड नरसिंगार हो वो खुद हेट स्पीश देते हैं मुसल्मानों के बारे में योगी ने खुद कहा था ठोक देंगे तो जब वो खुद इस तरह की बातें करते हैं और देश के खंड़ता और यूनिटी की बात जब वो करते हैं तो उनकी मुँ से जब इतने सब अनाब शनाब बातें निकलती हैं तो फिर वो तो कुछ और ही बात कर रहे हैं तो बाटेंगे तो कटेंगे आप ही तो बाट रहे हैं कौन बाट रहा है आप ही तो बाट रहे हैं तो का बांगलादेश का उधारन दे कर सीम योगी हिंदू को एक जुट होने की अपील भी नहीं कर सकते योगी ने तो हिंदू से बस इतना ही कहा था कि बटोगे तो कटोगे और विपक्ष के सीने पर साप लोटने लगा क्या विपक्ष के तरह आपको भी योगी का ये बयान घलत लगता है अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं साथी योगी के इस बयान पर यूपी की जनता ने क्या कहा वो भी आपको सुनाते हैं यह उनका बयान एक सनातनी के तोर पर है और चुकि सनातन को जिस तरीके से आज बाटा जा रहा है आज जरूरत है कि हिंदू एक हो एक पुराना इतिहास रहा है वो पहले मुगल आये मुगलों ने बाटा अंग्रेज आये जिनकी तो नीत ही थी फूट डालो राज करो जाति के नाम पर रंग के नाम पर काले गोरे का भेदभाव करके हिंदूों को बाट दिया गया और आज की जो राजनेती चल रही है वो भी जाति के नाम पर बाटने के चल करके लिए को मदभाण करते हैं पर करें सिर्फ क्शाटा फे salah होता है चालेहिं क्या हिंदू अियंदू अगर बाठहा ठेका तोटेएस कमरा कर देखे आफिक mane है अफगानिस्तान में इंश्तान इसके थे समझे बात को जब देश का बढ़वारा हुआ और पाकिस्तान को एक मुसलιम रास्ठ Kriter तोर बना दिया गया और भारत को धर्मसाला बना दिया कि भारत बें सारे धर्म के लोग रहें आज पाकिस्तान में हिंदूओं की इस्तिक किसस्तर पर ये आप जानते हैं और जो युवा हैं वो जानते हैं कि कस्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ कस्मीर 90 के दसक में कस्मीरी पंडितों के साथ क्या कुकर में हुए हैं वहाँ उनकी मताओ बहनों के साथ क्या हुआ आज बांगलादेश की स्थी को आप उठा कर देख लिजे साहब बांगलादेश में जो इस्थी पैदा हुई है आज भारत के कुछ नेता ऐसे हैं जो कहते हैं कि भारत में भी बांगलादेश की जैसी स्थी हो सकती है एक तरफ जहां असुदुदिन OEC का भाई अकपरुदिन यह बयान देता है कि तुम 100 करोड है ना हम 25 करोड है 15 मिनट के लिए पटा दो पुलिस देख लेंगे किसमें कितना अदम है इसके बाद जब भारत के नेता यह कहते हैं कि भारत में बांगला देश जशिस्ति है तो यह सवाल पैदा होता है क्या वास्तों में हिंदुमों को ब म grid शंब बैटान कर रहा है दल्त मुसलम महिली कि अदलिस समाज हमारा Hindu समाज है गया करके महिलों की महिला की महिलां कोलक crappy हैं के आओ यह में घण दहा देता है तो सवाल पैदा करते हैं कि यह कैसा नियाय है कैसी लोग अर्ण मैघ्छ के अस्रों कॉंड़ को फिammis तुम्हें देख के छुआ था उस लड़की को क्यों उस लड़की को तुम्हें चुआ सवाल पैदा होता है सहाब जब देश के हिंदू पर संकट आएगा तो हिंदू को एक होना पड़ेगा और मैं योगी जी के इस पूरे बयान से पूरे तरीके से सहमत हूं बिल्कुल जो जो हिंदू जगे नहीं है जो सोय हुए उनके लिए क्या देखें जो हिंदू सोय हुए है जिनको जगाया जा रहा है जो गहरी नीद में सोय हुए है वो कभी जगेंगे नहीं वो एक कहें न तो हिंदू नहीं है वो दोगले हिंदू है सीधा सीधा मेरी बातों से हो सकता है है किसीको पीडा हो रही हो किसीको घौर पीडा हो रही 30 फिर भी मैं अपनी बात को कहूंगा कौनका जो हिंदू सो Minister कोणा क्यों स्बस्क्राइब होंगे अगर किया हम धर्म बचेगा आज कि नहीं थेजि generators कर भारत में मिलारो में क्या हो रहा है। संक्यक हैं और मैं इस बात से भी समर्षन करता हूं कि हिंदू जब तक स्वयम जागरित नहीं होगा तब तक तेज का विकास नहीं होगा मैं नहीं कह रहा कि धर्म के धार पर बट जाईए आप भाई चान निभाई यह लेकिन आप इसका उधारान भी देखिए कि भाई चान निभाते हम स्वयम ही चारा वन गए बिल्कुल समय आने पर एक जूट होना पड़ेगा अभी अभी कि मैं अभी आप जनवरी में राम मंदिर का उध्गाटन था ऐसे बहुत से हिंदू परिवार्ति भाई साब जो कहते थे कि हम मंदिर दर्सन करने नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे क्यों नहीं जाएंगे भा आप खाले तहन नब्बे में महां पर हिंदू के उपर गोलें चला गई थी उसका विरूत करना शुरू करते हैं तो भाई साहब जब तक आप सोयम हिंदू के लिए इस्टैंड नहीं लेंगे अपने धर्म के लिए दूसरा नहीं आएक लेने के लिए आपको कमजोड पाकर लोग आपको दबाते हैं मैं हिंदू से और आप दर्सकों से भी या करता है जाओ अगर आप हिंदू हैं तो आप उठिये हमारा धर्म भी कहता है कि सास्त्र के सास्त्र उठाना भी सीखिए जब तक आप सोयम अपने धर्म के लिए नहीं आगे आएंगे कोई नहीं आएगा लगता है कि मिलके रहना ज़रूरी है जब देश की बात आ है तो जात धर्म हर एक चीज जरूरी है कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जो है किसी एक विशेस जाती धर्म की बात कही है योगी ने आपको लगता है किसी एक की बात कही है या देश की बात कही है ने देश की बात है देश के इसाफ से सुनेंगे योगी आम मोदी से क्या हम सुनेंगे हमको अपने इसाफ से चलना रहे ह तो आपना धर्म निवाई उसमें क्या है जरूर जहां गलत है तो उसका साथ दो और भी लोगों से बात करते हैं को चाय के दुकान पर भी भाई लोग है इन से बात करते हैं योगी आदितनात का एक बयान आया है कि बटेंगे तो कटेंगे साफ शब्दों में काया कि देश की बात आए तो एक जूट होना पड़ेगा बांगलादेश में जो कुछ हुआ है वे एक जामपल है हम सब के सामने क्या कहेंगी योगी का ये बयान कितना सही है इनका जो बयान दिये हैं इनका बयान सही है और इनसे हम लोगों की एक संदेश यह मिलता है कि आज अगर जो एकित्र नहीं हुए तो आगे चलके परेसानी बहुत आनी है और इसी परेसानी से लड़ने के लिए अगर हम आज एक हो जाएंगे तो आगे मजबूती बनी रहेगी उनका कहने का मतलब यह है और अगर जो उनके बयान से किसी और को किसी चीज की तकलीफ होती है या मन में कुछ गलत अभाव या कुछ संदेश चला तो यह गलत सोच है उनका कहने का मतलब केवल यह है कि हम लोग एक हो जाएं अब जहां राष्ट हित की बात है वहाँ पे हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी हो केवल राष्ट को बचाना ही अपना धर्म होता है यह नहीं कि हम हिंदू है हम अलग हो जाएं हम मुस्लिम हैं, अलग हो जाएं आज अपने राष्ट को बचाना है जब तक एक नहीं होंगे अपने राष्ट को नहीं बचा पाएंगे अगर जो देश पर आपदा आती है तो किसी ये देखकर नहीं आएगा कि हम हिंदू है वो आपदा आएगा तो उसमें चाहे मुस्लिम होंगे चाहे हिंदू होंगे चाहे पंडित होंगे चाहे ठाकुर होंगे चाहे माली चाहे सैनी चाहे कोई भी आएगा आपदा सब के ऊप परानी है